हेलो डियर स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सभी? तो स्वागत करते हैं आपका अपने इस यूट्यूब चैनल स्टडी कैपिटल पर। और जैसा कि आप सभी को पता है कि लगातार मैं हर एक कोर्सेज के बारे में बता रहा हूं आपको, और साथ में बता रहा हूं कि अगर आपको दिल्ली यूनिवर्सिटी से, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी से या इलाहाबाद यूनिवर्सिटी से अगर आपको ग्रेजुएशन करना चाहे, बीए करना है, बीएससी करना है, बीकॉम करना है, तो आपके लिए एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, आपकी एलिजिबिलिटी क्या होनी चाहिए, आपका पेपर पैटर्न क्या होता है, सिलेबस क्या होता है, कौन कौन से सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आपको सेलेक्ट करने होते हैं। जैसा कि बता दूं आपको, अगर आपको इन टॉप सेंट्रल यूनिवर्सिटीज से ग्रेजुएशन करना है, बीएससी, बीए या कोई अदर कोर्सेज करने हैं, तो उसके लिए आपको CUET का एग्जाम देना होता है। CUET का एग्जाम यानी कि कॉमन यूनिवर्सिटी एंट्रेंस टेस्ट होता है, और इस एग्जाम में आपके तीन यानी कि सेक्शन होते हैं। सेक्शन फर्स्ट ए में आपका लैंग्वेज होता है, लैंग्वेज आपका हिंदी और इंग्लिश होता है। सेक्शन सेकंड में आपका डोमेन होता है, डोमेन का मतलब होता है कि आपके जो सब्जेक्ट हैं वो होते हैं जैसे physics, chemistry, mathematics, biology, for example economics, ऐसे सारे होते हैं, ठीक है। और सेक्शन थर्ड होता है आपका जीटी का, यानी कि जनरल टेस्ट का। अब इन तीनों सेक्शनों में कई सारी यूनिवर्सिटी होती हैं जो कहती हैं कि मुझे सिर्फ लैंग्वेज और जीटी चाहिए, या कई यूनिवर्सिटी होती है जो कहती है कि मुझे सिर्फ और सिर्फ डोमेन के मार्क्स से मतलब है। कई यूनिवर्सिटी होती है जो कहती है मुझे लैंग्वेज और डोमेन के मार्क्स से मतलब है। तो आज मैं बात करने वाला हूं, अगर आप दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ना चाहते हैं, यानी कि बीएससी करना चाहते हैं, बैचलर ऑफ साइंस, चाहे वो मैथ स्ट्रीम से हो, बायो स्ट्रीम से हो या एग्रीकल्चर स्ट्रीम से हो, तब आप, अच्छा एग्रीकल्चर स्ट्रीम की बात यहां पे नहीं कर सकते हैं, ठीक है। तब के लिए आपकी क्या-क्या चीजें होनी चाहिए, एग्रीकल्चर वहां पे नहीं है, मैं मैथ और बायो की बात करने वाला हूं बेसिकली। तो आपकी क्या-क्या एलिजिबिलिटी होनी चाहिए या क्या-क्या डोमेन्स आपको सेलेक्ट करने होंगे, क्या-क्या लैंग्वेज आपको सेलेक्ट करना होगा कि नहीं करना होगा, इस वीडियो के अंत तक आपको पता चल जाएगा। और अगर आप इस वीडियो को देखते हैं तो मुझे नहीं लगता कि आपको किसी और वीडियो पे जाना चाहिए या आप एक घंटे दो घंटे सर्च करके अपना टाइम वेस्ट करें। उससे बेहतर है कि इस वीडियो को 10-15 मिनट तक जो भी दिखा रहा हूं मैं प्रॉपर देखिए। आज मैं आपको बता दूं, पहले तो दिल्ली यूनिवर्सिटी में लोग बीएससी करना क्यों चाहते हैं या बीएससी क्यों करना चाहते हैं। अगर आप कहीं किसी अच्छे इंजीनियरिंग कॉलेज से आप बीटेक कर रहे हैं तो अब आपको पैकेज मिलता है 12 लाख, 15 लाख का, 20 लाख का। अगर दिल्ली यूनिवर्सिटी से आप बीएससी कर रहे हैं यानी कि बैचलर ऑफ साइंस कर रहे हैं, तो आपको 3 साल यानी कि ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में आते आते ही आपकी प्लेसमेंट लगने के चांसेस हैं। और प्लेसमेंट वो भी इतनी आसानी से नहीं, 20 लाख, 25 लाख, 10 लाख, 15 लाख, 20 लाख के प्लेसमेंट्स लगते हैं। अगर आप कॉमर्स स्ट्रीम से हैं तो आगे चल के आपको बताया जाएगा कि अगर आपको एसआरसीसी मिल जा रहा है तो वहां से आपको बेस्ट पैकेज ऑफर किया जाता है। लेकिन मैं बात कर रहा हूँ फॉर एग्जांपल अगर आप सेंट स्टीफन में जा रहे हैं, हिंदू कॉलेज में जा रहे हैं, अगर वहां से आप बीएससी कर रहे हैं तो डेफिनेटली आपके अच्छे परफॉर्मेंस के बेस पे आपको अच्छे प्लेसमेंट मिलने के लिए वहां पे तैयार रखी हुई है, रेडी है। चलिए तो बात करते हैं सबसे पहले देखिए ये है आपका सबसे पहले यूनिवर्सिटी ऑफ दिल्ली के, यहाँ पे मैं आपको दिखा दूं, ऐसे ऐसे मैं लिख के आया हूं। ये है डिग्री, यानी कि कौन सी डिग्री आप चाहते हैं, तो बीएससी ऑनर्स की हम बात करने वाले हैं। ये है प्रोग्राम, यानी कि अब आप कौन सा प्रोग्राम या कोर्स ऑफर करना चाहते हैं, कोर्स सेलेक्ट करना चाहते हैं, तो यहाँ पे बीएससी अब आ गया फॉर एग्जांपल एंथ्रोपोलॉजी, यहाँ पे आपका चेंज होता जाएगा। यहाँ पे आपका बीएससी ऑनर्स फिजिक्स होगा, बीएससी ऑनर्स केमिस्ट्री होगा, BSc honours anthropology, BSc honours biology, zoology, botany, biology नहीं जूलॉजी बॉटनी, ऐसे ऐसे यहाँ पे ऑनर्स आपके बदलते जाएंगे। दिल्ली यूनिवर्सिटी बीएससी आपका आ, क्या कराता है, ऑनर्स कराता है। क्या कराता है, ऑनर्स कराता है, ठीक है। ऑनर्स की बात हम करने वाले हैं। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको बीएससी एंथ्रोपोलॉजी करना है, यानी कि ऑनर्स एंथ्रोपोलॉजी लेना है, तो आपके पास में लिखा है डोमेन, जनरल लैंग्वेज या कोई प्रोग्राम में आपको यानी कि तीन सेक्शन दिए गए, क्या क्या इसमें से लगेगा। तो इसमें आपको यहाँ पे लिखा हुआ है कि फिजिक्स केमिस्ट्री, क्या लिखा हुआ है, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी। अब देखो फिजिक्स केमिस्ट्री के बाद कॉमा, उसके बाद biology slash biological study slash biotechnology slash biochemistry, मतलब इन चारों में से आपको एक सिलेक्ट कर सकते हैं, साथ में फिजिक्स और केमिस्ट्री, यानी कि तीन डोमेन आपको लेने ही लेने हैं, साथ में आपका कोई एक लैंग्वेज रहेगा। क्या रहेगा, कोई भी एक आपका लैंग्वेज रहेगा, ठीक है। चलिए यहां पे अगर हम चलते हैं एलिजिबिलिटी पर, तो एलिजिबिलिटी साफ साफ लिखी हुई है कि candidate must appear in CUET in the following subject combination. मतलब कैंडिडेट जो आ रहा है वो नीचे दिए गए फॉलोइंग को, यानी कि जो सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन है चुना ही होना चाहिए। अगर इन सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन के अलावा अगर आप कोई और कॉम्बिनेशन सेलेक्ट करते हैं तो आप अप्लीकेबल नहीं होंगे। देख लीजिए फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी या इतने में चारों में से कोई एक, या merit will be based on CUET score obtained for the above mentioned combination of subject. देखिए ये जो लैंग्वेज है लिखा है any one language, any one language में आपको सिर्फ क्या करना होगा, मिनिमम थर्टी परसेंट मार्क ऑब्टेन्ड करने होंगे, थर्टी परसेंट मार्क्स ऑब्टेन करने होंगे, तब जाके आप यहाँ पे इन तीनों डोमेन का आपके मार्क्स जुड़ेंगे, ठीक है। तो बाकी आपसे कोई मतलब नहीं है, लैंग्वेज के मार्क्स आपके जुड़ेंगे नहीं, जुड़ेंगे तीन डोमेन के मार्क्स, ठीक है, क्लियर। आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हैं। हाँ, ट्वेल्थ में क्राइटेरिया है आप पास होने चाहिए। चलिए ये है बायोकेमिस्ट्री का। देखिए बायोकेमिस्ट्री में भी सेम है, physics chemistry biology biological studies biotechnology biochemistry में से चार में से कोई एक और प्लस फिजिक्स केमिस्ट्री, यानी कि आपके तीन डोमेन यहाँ पे भी हो जाएंगे, तीन डोमेन आपको सिलेक्ट करने हैं। साथ में आपके पास में यहाँ पे भी लिखा हुआ सेम वही चीज है कि कॉम्बिनेशन आपका केमिस्ट्री प्लस बायोलॉजी बायोलॉजिकल इतना होना चाहिए, या इसके अलावा आप मैथमेटिक्स भी ले सकते हैं। मतलब अगर आप फिजिक्स छोड़ना चाहते हैं यहाँ पे तो फिजिक्स छोड़ सकते हैं। चलिए आते हैं तीसरे प्रोग्राम पे, जो कि है आपका BSc honours chemistry. BSc honours chemistry अगर आप करना चाहते हो तो यहाँ पे साफ साफ लिखा हुआ है कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स आपको लेना पड़ेगा, फिक्स है। फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स की जगह पे आप, आप अप्लाइड मैथमेटिक्स भी सेलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन वो चुका है उसी के साथ में ही रहेगा।
Plus any one language. Any one language का मतलब है कि आपको कोई हिंदी और इंग्लिश में से एक लैंग्वेज सेलेक्ट करना है और उसमें क्या होना है, आपको थर्टी परसेंट मार्क्स लेके आके दिखाने हैं बस, तब जाके आपको फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ के मार्क्स आपके जुड़ के आपकी मेरिट बनेगी। तो सिर्फ इसमें सेम तीन ही चीज लगेगी, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ। अब मैं आपको बता दूं, अगर आप बीएससी केमिस्ट्री करना चाहते हैं, बीएससी ऑनर्स फिजिक्स करना चाहते हैं, बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स करना चाहते हैं, इन तीनों के लिए सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन यही रहने वाला है। थोड़ा सा चेंज आएगा, मैं बता दूं आपको वो चेंज क्या है। देखिए, अगर आप बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर साइंस करना चाहते हैं तो आपको लैंग्वेज के सेक्शन में से एक लेना होगा और मात्र आपको सिर्फ एक डोमेन लेना होगा। यहाँ पे लिखा हुआ है कि आपको सिर्फ और सिर्फ एक लैंग्वेज लेना होगा और एक क्या होगा आपका डोमेन लेना है। अब मैं यहाँ पे आपको बता दूं कि अगर आप बीएससी ऑनर्स कंप्यूटर साइंस करना चाहते हैं तो आपके लैंग्वेज के मार्क्स जुड़ेंगे। साफ साफ लिखा है कि any one language plus mathematics या applied mathematics plus any two subject out of which should from list B, और बी लिस्ट एक वहां पे आपको मेंशन रहेगी, प्लस उसमें से आपके दो डोमेन्स आपको कोई भी सिलेक्ट करने रहेंगे। और इसमें भी लैंग्वेज के मार्क्स यहाँ पे क्या है भाई जुड़ेंगे, इसमें डिडक्ट नहीं होंगे, यानी कि आपके तीन डोमेन प्लस एक लैंग्वेज के मार्क्स जुड़ने ही जुड़ने हैं। आगे अगर मैं बात करूं, आप देख पा रहे हैं इलेक्ट्रॉनिक्स की बात आ गई। सेम यहाँ पे लिखा हुआ है फिजिक्स केमिस्ट्री या कंप्यूटर साइंस। अब केमिस्ट्री की जगह पे आपको ऑप्शंस मिल रहे हैं, क्या केमिस्ट्री आप छोड़ सकते हैं, चाहे कंप्यूटर साइंस लीजिए, चाहे इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिस लीजिए, चाहे मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स लीजिए, या एक लैंग्वेज लीजिए, ठीक है। चलिए, यह है बीएससी इलेक्ट्रॉनिक्स का ऑनर्स का, ठीक है। अब इसमें भी मेरिट किस हिसाब से बनेगी देख लीजिए, फिजिक्स मैथमेटिक्स केमिस्ट्री से बन सकती है, या फिजिक्स मैथमेटिक्स अप्लाइड मैथमेटिक्स या उसके अलावा एक जो लिखा था उससे बन सकता है, ठीक है। चलिए, यहाँ पे इन्वायरमेंटल साइंस का भी आप लोग देख लीजिए, physics chemistry mathematics applied mathematics, यानी कि मैथमेटिक्स यहाँ पे ऑप्शनल आ गया आपका, जहां कॉमा लग जा रहा है यानी कि वो तो आपका तय है, जहां पे ऑप्शन है यानी कि उन चारों कॉम्बिनेशन में से कोई एक आप चूज कर सकते हैं, आपके पास में ऑप्शंस है। चलिए, यहाँ पे लिखा हुआ है कि मेरिट आपकी बनेगी फिजिक्स केमिस्ट्री या इन चारों में से कोई एक, या दूसरा कॉम्बिनेशन होगा फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स या अप्लाइड मैथमेटिक्स। यहां पे लैंग्वेज के मार्क्स जुड़ेंगे नहीं, सिर्फ और सिर्फ तीस परसेंट आपको आने चाहिए लैंग्वेज में बस, ठीक है। चलिए, अब यहाँ पे आया है आपका सेम बीएससी जियोलॉजी, जियोलॉजी यानी कि भूभौतिकी, ठीक है। अब यहाँ पे क्या है, आ, जिसमें आपको आ, भूभौतिकी मतलब आप समझ रहे हैं, भू मतलब भूमि यानी कि धरती के बारे में स्टडी कराई जाती है, सबको आपको बेहतर से जानकारी होगी। बीएससी ऑनर्स अगर मैं जियोलॉजी की बात करूं तो फिजिक्स केमिस्ट्री मैथमेटिक्स, यानी कि अब देखो मैथमेटिक्स इसमें ऑप्शन आ गया है, मैथमेटिक्स की जगह पे आप इतना सारा यानी कि चार अलावा इससे सेलेक्ट कर सकते हैं, plus any one language, plus कोई एक आपको लैंग्वेज सेलेक्ट करना होगा।
सब्जेक्ट कॉम्बिनेशन आप यहाँ पे देख पा रहे हैं, अलग अलग बन गए हैं, अलग अलग तरीके से आप देख सकते हैं, ठीक है। फिजिक्स केमिस्ट्री आपका यहाँ पे तय रहेगा, मैथमेटिक्स के जगह पे आप इतने ऑप्शन सेलेक्ट कर पाएंगे, ठीक है। अगर आपने जियोग्राफी लिया हुआ है तब भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ में जियोग्राफी, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। और यहाँ पे थर्टी परसेंट ही मात्र लगेगा लैंग्वेज का, और इसके में अलावा और लैंग्वेज का कोई काम नहीं है। ये है बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स के लिए। देखिए भाई, बीएससी ऑनर्स मैथमेटिक्स में आपका सेक्शन फर्स्ट प्लस मैथमेटिक्स होना चाहिए, यानी कि लैंग्वेज आपका होना चाहिए और मैथमेटिक्स होना चाहिए, प्लस दो डोमेन होने चाहिए। दो डोमेन आपके सेक्शन सेकंड में से कोई भी हो सकते हैं, यानी कि सेक्शन सेकंड डोमेन में से कोई भी आपके दो डोमेन हो, लेकिन मैथमेटिक्स आप लिए रहिए, काम चल जाएगा। लैंग्वेज के मार्क्स इसमें क्या रहेंगे भाई, अब देख लीजिए, डिडक्ट होंगे कि नहीं। देखिए कहां मेरिट बनेगी, हाँ लैंग्वेज के मार्क्स इसमें आपके इंक्लूडेड रहेंगे। चलिए आगे अगर मैं बढ़ूं तो आगे मैं दिखाऊं आपको BSc honours home science. Home science के लिए भी देख लो, ये चारों कॉम्बिनेशन यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री बाकी biology, biological studies, biotechnology, biochemistry में से कोई एक आप ले सकते हैं, आपका कॉम्बिनेशन तैयार हो जाएगा। चलिए ये बी वन बी टू आपको करके दिखा देगा। अगर आप चाहते हैं ये वाले स्लाइड ढूंढना तो आप जा सकते हैं C U E T, C U E T dot Samarth, Samarth dot A C dot in की वेबसाइट पर। ये वेबसाइट है, वहां पे जाएंगे आप, सिलेबस ओपन करेंगे, सिलेबस में आपको कई सारी यूनिवर्सिटीज आ जाएंगी, वहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। जाके एक एक यूनिवर्सिटी का स्पेसिफिक आप देख सकते हैं। फिलहाल मैं यहाँ पे आपको अपने टीम से बनवा के लाया हूं, आपको कहीं और जाने की आवश्यकता ना पड़े। चलिए आगे की अगर मैं बात करूं तो आगे ऐसे ऐसे कई सारे मैं आपको दिखा देता हूं, देख लीजिए। फिजिकल साइंस का है जिसे हम कंप्यूटर साइंस एंड इंफॉर्मेटिक्स प्रैक्टिसेस कहते हैं। इसके अलावा ये है अप्लाइड फिजिकल साइंस का है विथ इंडस्ट्रियल केमिस्ट्री, ठीक है। सब में लगभग लगभग फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों रिक्वायर्ड है। ये है फिजिकल साइंस विद इलेक्ट्रॉनिक्स, ठीक है। ये है लाइफ साइंस का, यानी कि जो बायोलॉजी वाले बच्चे जो ट्वेल्थ में बायो लिए रहते हैं वो ज्यादातर लाइफ साइंस वगैरह ढूंढते हैं। तो फिजिक्स केमिस्ट्री प्लस इन चार में से कोई एक और एनी लैंग्वेज आपका रहेगा, जिसमें लैंग्वेज आपका कंपलसरी रहेगा थर्टी परसेंट मार्क्स के साथ, बस बाकी मार्क्स उसका ऐड नहीं होंगे। चलिए ये है होम साइंस, फिर से आ गया पास होम साइंस प्रोग्राम। हाँ देखो भाई, बीएससी ऑनर्स के साथ बीएससी प्रोग्राम भी कंडक्ट कराता है दिल्ली यूनिवर्सिटी। प्रोग्राम की मेरिट जो है ऑनर्स की मेरिट से थोड़ी सी कम बनती है। जैसे मान लीजिए दो सौ अस्सी मेरिट बनी है, पाँच सौ अस्सी मेरिट बनी है ऑनर्स की, तो पाँच सौ साठ तक मेरिट जाती है प्रोग्राम की। प्रोग्राम भी बहुत फेमस है दिल्ली यूनिवर्सिटी से, ठीक है। चलिए ये प्रोग्राम का मैं दिखा दे रहा हूं आपको, ये मैथमेटिकल साइंस का है, देख लीजिए।
ठीक है, ये क्या है? ये है फ़िज़िकल एजुकेशन, हेल्थ एजुकेशन, ठीक है, एंड स्पोर्ट्स का है। चलिए आपके पास में सारा कुछ मैं लेके आया हूं, बेहतरीन तरीके से देख लीजिए, विचार कर लीजिए कि आपको क्या करना है। और मैं आपको बता दूं कि जरूरी नहीं कि आप किसी टॉप आईआईटी से ही अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री कर रहे हैं तभी जाके आप जीवन में सफल होंगे, या टॉप एनआईटी से कर रहे हैं तो। अगर आपको आईआईटी एनआईटी की तैयारी करनी है, अगर आपको विजन क्लियर है देन वेरी गुड, लेकिन सीयूईटी भी धीरे धीरे कहीं ना कहीं मर्ज करने वाला है जेईई मेंस में, तो एक हिसाब से सीयूईटी का एक अलग स्कोप बनने वाला है। आप भी अवेयर हो जाइए, सीयूईटी के बारे में जानिए, और अगर बेहतर तैयारी करनी है आपको तो बेहतर हिसाब से तैयारी करनी है तो बेहतर प्लेटफॉर्म चुनिए और आज से ही जुड़ जाइए। सीयूईटी के क्वेश्चंस में, मेंस के क्वेश्चन में बहुत ज्यादा डिफरेंस नहीं है, लगभग लगभग वही क्वेश्चंस आ रहे हैं, सिमिलर आ रहे हैं, लेवल वही जा रहा है। जिस हिसाब से मैं बता दूं आपको कि 17 लाख बच्चे अपीयर थे CUET 2023 में, आने वाले CUET 2024 में इसकी संख्या और अधिक होने वाली है, क्योंकि अवेयरनेस दिन प्रतिदिन बढ़ता चला जा रहा है। तो इसी के साथ मैं आज की इस वीडियो को समाप्त करता हूं। आने वाले समय में मैं बीएससी बीएचयू यानी कि बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का लाने वाला हूं, इलाहाबाद यूनिवर्सिटी का लाने वाला हूं। सारी आपको वीडियो यहाँ पे अवेलेबल होगी, चाहे वो बीकॉम हो चाहे वो बीए हो, हर चीज आपको बताया जाएगा। इसी के साथ wish you all the very best. पढ़ाई करते रहिए और आगे बढ़ते रहिए। मिलते हैं ऐसी किसी अगली वीडियो में। Bye bye.